हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं nothing impossible YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में शिक्षण अभिवृत्ति से प्रैक्टिस सेट नंबर 10 को जो है देखने वाले हैं। इस प्रैक्टिस सेट में हम 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो है डिस्कस करने वाले हैं और इससे पहले हम लोगों ने 9 प्रैक्टिस सेट को ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है और सभी प्रैक्टिस सेट में आपको 20 प्रश्न मिलते हैं और सभी क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सभी जितने भी मैंने प्रैक्टिस सेट शिक्षण अभिवृत्ति से कराया उन सभी को जो है आप जो आ, मेरे चैनल में जाकर प्लेलिस्ट का जो नाम है आपका UGC NET first paper जो है नाम से जो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, टॉपिक वाइज करके है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वो प्लेलिस्ट है। उसमें सारे जितने भी मैंने अब तक क्वेश्चन कराए हैं पहले के एग्जामों के भी, इससे पहले वाले, मतलब जितने भी सारे मैंने टीचिंग एप्टीट्यूड से, चाहे UGC NET first paper में जितने भी यूनिट है अगर उनसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएँ तो उस प्लेलिस्ट में सारे आपको वीडियो मिल जाएंगे, तो वहाँ पर जाके आप सभी वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन आज हम लोग इस वीडियो में बीस प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। मैंने बताया आप बताया था आप सभी से कि शिक्षण अभिवृत्ति से हम लोग 200 से ऊपर क्वेश्चन को कवर करने का प्रयास करेंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि 200 क्वेश्चन अगर आप अच्छे से कर लेते हो किसी एक यूनिट से या प्रत्येक यूनिट से, तो पाँच क्वेश्चन आपके आसानी से नहीं बन जाएंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो पाँच क्वेश्चन आपके आसानी के साथ बन जाएंगे अगर ये 200 से ऊपर क्वेश्चन जो है आप आसानी के साथ इसको कवर कर लेते हैं और सॉल्व करते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी कराऊंगा। शिक्षण अभिवृत्ति के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, जब तक जब से एग्जाम हो रहा है, उन सभी क्वेश्चन को या प्रश्नों को जो है एक जगह संकलित करके मैं उसका वीडियो आपको प्रोवाइड करूंगा, जिससे आपको बहुत ही आसानी हो। सारे क्वेश्चन जो है आपको एक ही जगह मिल जाएंगे, प्रत्येक ईयर के जितने भी अब तक एग्जाम हुए हैं, तो वो आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा। लेकिन उसका वीडियो हम आने वाले समय में अपलोड करेंगे। तो इससे पहले हम प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करते हैं या प्रैक्टिस सेट को आप पूरी तरह से सॉल्व करें। अगर लगे आपको वीडियो फास्ट है तो वीडियो को पॉज करें, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें, फिर उसके बाद जो है उसका जवाब देने का प्रयास करें। अगर आंसर सही भी नहीं होता है तो आप दोबारा टेस्ट को करें। इस प्रकार से आपके जब 20 क्वेश्चन पूरे कंप्लीट राइट हो जाते हैं, इसका मतलब आपके बीसों क्वेश्चन तैयार हो गए। तो इस प्रकार से आप तैयारी कर सकते हैं और ख़ुद से जो है जितना प्रैक्टिस सेट हो सके उतना प्रैक्टिस सेट लगाएं। उस अगर प्रैक्टिस सेट लगाने से होता क्या है कि आप एग्जाम फ्रेंडली होते हो। एग्जाम फ्रेंडली होंगे तो एग्जाम में कोई प्रेशर नहीं होगा, प्रेशर नहीं होगा तो आप परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा करेंगे। तो खैर ये बात की बातें हैं, पहले हम अपने प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट करते हैं। तो पूरी तरह से ईमानदारी से इस टेस्ट को आप कंप्लीट करिएगा। अभी आगे इसमें दो से तीन और प्रैक्टिस सेट आपको मिलेंगे, इसके बाद 200 क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे शिक्षण अभिवृत्ति से। आइए क्वेश्चन नंबर एक से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक में दिया गया, आप देख सकते हैं कि शिक्षक प्रायः छात्र के छात्र की सीखने की समस्याओं का विश्लेषण करते हुए पाते हैं कि हमें बताना है कि शिक्षक प्रायः छात्रों की सीखने की समस्याओं का जब विश्लेषण करते हैं तो इन चारों ऑप्शन में से उनको क्या पता चल पता चलता है।
पहला ऑप्शन दिया गया प्रेरणा का अभाव, दूसरा ऑप्शन है बुद्धि की कमी, या सी ऑप्शन है माता पिता का ढीला ढाला रवैया, या डी, डी ऑप्शन आपका दिया है उपरोक्त में से कोई नहीं। यहाँ पे सी ऑप्शन है आपका और लास्ट में डी दिया गया है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, प्रेरणा का अभाव। शिक्षक प्रायः छात्रों की सीखने की समस्याओं का जब विश्लेषण करता है तो उसको यह पता चलता है कि बच्चे में जो है प्रेरणा का अभाव है, यानी उसको कोई प्रेरित नहीं करता है, जिसकी वजह से वो अच्छे तरीके से शिक्षण ग्रहण नहीं कर पाता है। तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सार्थक तथ्यों, नियमों, परिभाषाओं, अवधारणाओं, सिद्धांतों इत्यादि को वर्णित करने के लिए किया जा सकता है। इन चारों ऑप्शन में से हमें बताना है। पहला ऑप्शन है अर्थ संबंधी स्मृति, बी ऑप्शन है उपख्यात्मक स्मृति, सी ऑप्शन है प्रक्रियात्मक स्मृति, डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। हमें जवाब देना है, यानी कि प्रश्न में पूछा गया कि निम्नलिखित यानी इन चारों ऑप्शन में से कौन सा शब्द सार्थक तथ्यों, नियमों, परिभाषाओं, अवधारणाओं, सिद्धांतों इत्यादि को वर्णित करने के लिए किया जाता है। तो इसका जो सही जवाब आपका हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, अर्थ संबंधी स्मृति। इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द का प्रयोग हम स्वयं की स्मृति प्रक्रियाओं के बारे में जागरूकता और सूचना के भंडारण और उसकी पुनः प्राप्ति को बढ़ाने के ढंग के संदर्भ में कर सकते हैं। इन चारों ऑप्शन में से हमें बताना है। पहला ऑप्शन दिया गया है अर्थ संबंधी स्मृति, दूसरा ऑप्शन दिया गया है उपाख्यात्मक स्मृति, सी ऑप्शन है प्रक्रियात्मक स्मृति, डी ऑप्शन है मेटा स्मृति। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मेटा स्मृति। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेटा स्मृति। क्वेश्चन में यही पूछा गया है हमसे कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द का प्रयोग हम स्वयं की स्मृति प्रक्रियाओं के बारे में जागरूकता और सूचना के भंडारण और उसकी पुनः प्राप्ति को बढ़ाने के ढंग के संदर्भ में कर सकते हैं, तो मेटा स्मृति को। क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर चार में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक श्रवण प्रक्रिया को प्रतिकूल ढंग से प्रभावित कर सकता है। इन चारों ऑप्शन में से हमें बताना है। पहला ऑप्शन दिया गया है अपेक्षित से अधिक श्रवण सामग्री के अतिरिक्त, बी ऑप्शन दिया गया बोलने की बहुत ही उच्च गति, सी ऑप्शन है श्रुत विषय वस्तु की क्षति, डी ऑप्शन है उपरोक्त में से सभी। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका option number D. Option number D हमारा राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित यानी कि इन चारों में से कौन सा कारक श्रवण प्रक्रिया को प्रतिकूल ढंग से प्रभावित कर सकता है। तो ये तीनों जो फैक्टर हैं या तीनों ये जो कारक हैं ये श्रवण प्रक्रिया को प्रतिकूल ढंग से प्रभावित करते हैं। इस प्रकार से ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर पाँच को देखते हैं। इसमें इसमें दिया गया कि श्रवण को संचार का सबसे महत्वपूर्ण पहलू माना जा सकता है, इसमें कैसे सुधार लाया जा सकता है? इन चार ऑप्शन में से हमें बताना है। पहला ऑप्शन है श्रवण को मौद्रिक पुरस्कार से संबंधित करना, बी ऑप्शन है शिक्षण सामग्री को रुचिकर और आवश्यकता से संबंधित करके, सी ऑप्शन है स्वर को और अधिक प्रभावशाली बनाना, डी ऑप्शन है उपरोक्त में से सभी। तो इसका सही आंसर बताना है। सभी का आंसर देने का प्रयास करें, आंसर नहीं भी आता है तो क्वेश्चन को एक से दो बार आप अच्छे से पढ़ोगे तो शायद आपको आइडिया आ जाएगा कि इस प्रश्न का आंसर क्या हो, क्या होता है। तो एग्जाम में आप किसी भी प्रश्न को छोड़ने का प्रयास मत करें, कोई की, क्योंकि इसमें कोई माइनस मार्किंग होता नहीं है, आप सभी को पता है, तो माइनस मार्किंग नहीं है, तो आप सभी का आंसर देने का प्रयास करें। सभी का आंसर देने का मतलब ये नहीं कि कुछ भी ऐसे ही लगा दें, उसको अच्छे से पढ़ें, समझें, हो सकता है कि आंसर आपको अच्छे से समझ में आ जाए और उसका सही आंसर आप कर जाओ। तो इसमें जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का, वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, स्वर को और अधिक प्रभावशाली बनाना। प्रश्न में यह पूछा गया था कि श्रवण को संचार का सबसे महत्वपूर्ण पहलू माना जा सकता है, इसमें कैसे सुधार लाया जा सकता है, स्वर को और अधिक प्रभावशाली बनाना जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर पाँच का। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर छः। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द एक व्याख्यान के अर्थ को बताने के लिए सबसे उपयुक्त है इन चारों ऑप्शन में से। पहला ऑप्शन है सूचना का श्रवण, बी ऑप्शन है मूल्यांकन श्रवण, सी ऑप्शन है गुरुत्वपूर्वक श्रवण और डी ऑप्शन है गतिशील श्रवण। तो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें आपको बताना है राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर बी, मूल्यांकन श्रवण। प्रश्न में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द एक व्याख्यान के अर्थ को बताने के लिए सबसे उपयुक्त है, तो मूल्यांकन श्रवण जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सात। इसमें दिया गया है कि अग्रलिखित में से कौन सा कथन मूल्यांकन श्रवण से संबंधित है। पहला ऑप्शन है किसी विचार को स्वीकार या अस्वीकार करना, बी ऑप्शन है वक्ता के व्यक्तित्व एवं प्रतिष्ठा का मूल्यांकन करने के लिए, सी ऑप्शन है दोनों यानी ए और बी दोनों सही है, और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, किसी विचार को स्वीकार या अस्वीकार करना। प्रश्न में यही पूछा गया है कि अग्रलिखित में से कौन सा कथन मूल्यांकन श्रवण से संबंधित है, तो किसी विचार को स्वीकार या अस्वीकार करना जो है ये संबंधित है आपका अग्रलिखित में, ठीक है, मूल्यांकन श्रवण से ये क्या है, संबंधित है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर आठ, इसको भी देखते हैं।
इसमें दिया गया है कि फ्रांसिस गैलन के अनुसार अनुवांशिकता का सारा श्रेय तत्काल माता-पिता को नहीं बल्कि दूर के पूर्वजों को जाता है। निम्नलिखित में से किसको अनुवांशिकता का केवल 50% जो है श्रेय जाता है, यह हमें बताना है। किसके अनुसार? फ्रांसिस गैलन के अनुसार। पहला दिया गया है माता-पिता, बी दिया गया दादा दादी नाना नानी, सी दिया गया परदादा परदादी या पर नाना पर नानी, डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर ए माता पिता। प्रश्न में आपसे यही पूछा गया था कि फ्रांसीसी गैलन के अनुसार अनुवांशिकता का सारा श्रेय तत्काल माता पिता को नहीं बल्कि दूर के पूर्वजों को जाता है, और हमें बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से किसको अनुवांशिकता का केवल 50% श्रेय जाता है। तो 50% जो श्रेय है वो माता पिता को जाता है। ठीक है, आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 9, इसको देखते हैं। इसमें दिया गया कि शिक्षण प्रक्रिया के निम्नलिखित सोपानों को क्रम में व्यवस्थित करना है। तो शिक्षण प्रक्रिया के कुछ सोपान दिए गए हैं, इसको हमें सिस्टमेटिक ऑर्डर या क्रमबद्ध तरीके से लगाना है। तो पहले इसको पढ़ लेता हूँ और बता देता हूँ आपको, और फिर आप इसको ऑर्डर में लगा के नीचे जो कोड दिया गया है उसके अकॉर्डिंग जो है अपना सही आंसर जो है कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास करिएगा। पहला जो सोपान दिया गया है वर्तमान ज्ञान को पूर्व ज्ञान से संबंधित करना, दूसरा दिया गया मूल्यांकन, तीसरा दिया गया पुनः शिक्षण, और चौथा दिया गया शिक्षण उद्देश्यों का निरूपण, और पांचवा दिया गया है शिक्षण सामग्री की प्रस्तुति। ये आपका जो है क्रमबद्ध तरीके से नहीं दिया गया है शिक्षण प्रक्रिया के सोपान के अंतर्गत, ये जो है इधर उधर दिया गया है, आपको इसको क्रमबद्ध तरीके से लगाना है, फिर इन चारों ऑप्शन में से जो है अपना सही आंसर चुनना है। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका option number D. Option D आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि पहले नंबर पे आपका आएगा शिक्षण उद्देश्य का निरूपण, फिर उसके बाद आपका दूसरे नंबर पे आएगा वर्तमान ज्ञान, ज्ञान को पूर्व ज्ञान से संबंधित करना या जोड़ना, फिर उसके बाद आपका तीसरे नंबर पे आएगा शिक्षण सामग्री की प्रस्तुति, फिर उसके बाद चौथे नंबर पे आपका आएगा मूल्यांकन, फिर पाँचवें नंबर पे आपका आएगा पुनः शिक्षण। तो इस ऑर्डर में आप इसको लगा सकते हैं, और इस ऑर्डर में लगाने के बाद जो है आपको करना ये है कि इन चारों ऑप्शन में से आपको इस ऑर्डर में कौन सा ऑप्शन मिलता है उसको आपको ट्रिक लगाना है। तो डी ऑप्शन जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के अकॉर्डिंग। इस प्रकार के बहुत सारे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं प्रत्येक यूनिट में अलग-अलग, तो सभी यूनिट्स में हम इस टाइप्स के क्वेश्चन को कवर करेंगे ताकि इस प्रकार के प्रश्न आपसे एग्जाम में अगर पूछे जाते हैं तो आप आसानी के साथ उसको सॉल्व आउट कर लें। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 10, इसको देखते हैं। इसमें दिया गया कि एक छात्र व्याख्यान की अवधि में शिक्षक की समस्याओं को हल करने में सहायता करता है, उक्त छात्र निम्नलिखित में से किस वर्गीकरण के अंतर्गत आते हैं, यानी कि ये छात्र किस वर्गीकरण के अंतर्गत आते हैं यह बताना है। चार वर्गीकरण नीचे दिए गए हैं। पहला है एक प्रभावी श्रोता, बी ऑप्शन है एक मूल्यांकन करने वाला श्रोता, सी है एक यथार्थवादी श्रोता, डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब हमारा हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर बी, एक मूल्यांकन करने वाला श्रोता। प्रश्न में यह पूछा गया है कि एक छात्र व्याख्यान की अवधि में शिक्षक की समस्याओं को हल करने में सहायता करता है, तो उक्त छात्र निम्नलिखित में से किस वर्गीकरण के अंतर्गत आते हैं? तो एक मूल्यांकन करने वाले श्रोता के वर्गीकरण में यह छात्र आते हैं। प्रश्न नंबर 10 का जो है ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 11, इसको भी देखते हैं। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन से उपाय संचार प्रक्रिया को सुगम बनाने का कार्य करते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया है अपनत्व और समानता की भावना, बी ऑप्शन है चयन के लिए सुरक्षा और स्वतंत्रता, और सी ऑप्शन दिया गया है अनौपचारिक वातावरण, और डी ऑप्शन दिया गया उपरोक्त में से सभी। तो इसमें हमें सही जवाब देना है इस प्रश्न के अकॉर्डिंग। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी, यानी कि ये सभी आपका राइट हो जाएंगे। प्रश्न में यही पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से उपाय संचार प्रक्रिया को सुगम बनाने का कार्य करते हैं, यानी कि इन चारों में से ऐसे कौन से उपाय हैं जो संचार प्रक्रिया को बहुत ही आसान या सुगम बनाते हों, इसके बारे में हमें बताना है। तो मैंने चारों ऑप्शन आपको बताया और राइट आंसर इसका जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि अपनत्व और समानता की भावना भी जो है आपका संचार प्रक्रिया को सुगम बनाती है, और बी जो है आपका चयन के लिए सुरक्षा और स्वतंत्रता भी जो है संचार प्रक्रिया को सुगम बनाने का कार्य करती है, और सी ऑप्शन है अनौपचारिक वातावरण भी जो है संचार प्रक्रिया को सुगम बनाने का कार्य करती है। तो इस प्रकार से जो है ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 12, इसको देखते हैं। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से किसको हम अधिगम का एक परिणाम कह सकते हैं इन चारों ऑप्शन में से, यानी कि हम अधिगम करते हैं और उसके परिणाम स्वरूप हमें इन चारों ऑप्शन में से क्या मिलता है यह हमें बताना है। पहला ऑप्शन है बुद्धिमत्ता, बी ऑप्शन है परिपक्वता, सी ऑप्शन है कौशल और डी ऑप्शन है स्मरण शक्ति। तो इसका जो सही आंसर हमारा होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, कौशल मिलता है हमें। प्रश्न में यही पूछा गया कि निम्नलिखित में से किसको हम अधिगम का एक परिणाम कह सकते हैं, तो अधिगम के परिणाम स्वरूप हमें क्या प्राप्त होता है, कौशल। उम्मीद करता हूं आपने जो है यह राइट आंसर लगाया होगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें हम प्रश्न नंबर 13 को देखते हैं। सभी प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो सभी क्वेश्चन को जो है अच्छे से सॉल्व आउट करें। अगर किसी प्रश्न में आपको कोई परेशानी होती है या समझ में नहीं आता, ये प्रश्न गलत लगता है, तो उसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में आप मेंशन कर सकते हैं। तो प्रश्न नंबर 13 को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से शब्द मानसिक विकास को सबसे उपयुक्त रूप से वर्णित करते हैं, इसके बारे में बताना है।
पहला ऑप्शन दिया गया मानसिक विकास का स्वरूप शारीरिक विकास के समानांतर चलता है। बी ऑप्शन है यह एक अनिश्चित पैटर्न होता है। सी ऑप्शन है यह एक अनियमित पैटर्न नहीं है। डी ऑप्शन मध्य किशोर तक वृद्धि एवं तत्पश्चात समतल होना। तो इन चारों ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, मध्य किशोर तक वृद्धि एवं तत्पश्चात समतल होना। प्रश्न में यही पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द मानसिक विकास को सबसे उपयुक्त रूप से वर्णित करते हैं? तो मध्य किशोर तक वृद्धि एवं तत्पश्चात जो है समतल होना जो है मानसिक विकास को सबसे उपयुक्त रूप से वर्णित करता है। प्रश्न नंबर तेरह का ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है प्रश्न नंबर चौदह। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन श्रवण के संदर्भ में सही है। पहला ऑप्शन है श्रवण एक शारीरिक प्रक्रिया है, ध्यानपूर्वक श्रवण एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है। दूसरा ऑप्शन दिया गया है श्रवण एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, ध्यानपूर्वक श्रवण एक शारीरिक प्रक्रिया है। सी ऑप्शन है दोनों मुख्य रूप से शारीरिक शारीरिक प्रक्रियाएँ हैं और डी ऑप्शन दिया गया है दोनों जैविक प्रक्रियाएँ हैं। तो हमें इसमें से सही आंसर बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, श्रवण एक शारीरिक प्रक्रिया है, ध्यानपूर्वक श्रवण एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है। प्रश्न में यही पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन श्रवण के संदर्भ में सही है, तो ऑप्शन ए जो है श्रवण के संबंध में सही है। श्रवण एक शारीरिक प्रक्रिया है, यानी कि हम जब सुनते हैं तो हमारे जो फिजिकल पार्ट्स होते हैं बॉडी के वो भी काम करते हैं, तो यहाँ पर ये भी सही है, श्रवण एक शारीरिक प्रक्रिया है। उसके बाद इसमें दिया गया है कि ध्यानपूर्वक श्रवण एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, यानी कि जब हम ध्यान से किसी चीज़ को सुनते हैं तो यह एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया के अंतर्गत आ जाता है, यानी कि हम मस्तिष्क से या मन के द्वारा चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। तो ये ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौदह का। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर पंद्रह, इसको देखते हैं। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो सभी कथन को पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद राइट आंसर देने का प्रयास करते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया मानवीय रिश्तों को श्रवण प्रक्रिया के द्वारा प्रभावित नहीं किया जा सकता है। बी ऑप्शन दिया गया उच्च शिक्षण संस्थान के छात्र संवाद स्थापित करने में अपना आधा काल निकाल देते हैं। सी ऑप्शन है श्रवण हमारी संचार का केवल मात्र एक छोटा सा अंश होता है। डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं सही है। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर प्रश्न नंबर पंद्रह का, तो इसका जो सही आंसर हमारा है वो है ऑप्शन नंबर बी, उच्च शिक्षण संस्थान के छात्र संवाद स्थापित करने में अपना आधा काल या अपना आधा समय निकाल देते हैं। प्रश्न में यही पूछा गया कि निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है, तो ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं।
इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि एक व्यक्ति सुनता है और दूसरों के विचारों को समझने का प्रयास भी करता है। निम्नलिखित में से कौन से शब्द ऐसे व्यक्ति को वर्णित करने में प्रयुक्त किए प्रयुक्त जो है किए जा सकते हैं? चार ऑप्शन दिया गया है। प्रश्न में यही पूछा जा रहा है कि एक व्यक्ति सुनता है और दूसरे के विचारों को समझने का प्रयास करता है, और हमें यह बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन से शब्द ऐसे व्यक्ति को वर्णित करने के प्रयुक्त किए जाते हैं या वर्णित करने के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया है सक्रिय श्रवण, बी ऑप्शन है समानुभूति श्रवण, सी ऑप्शन है आलोचनात्मक श्रवण और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं, यानी कि इनमें से कोई सही नहीं है। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, समानुभूति श्रवण। प्रश्न में पूछा गया है कि एक व्यक्ति सुनता है और दूसरा दूसरों के विचारों को समझने का प्रयास करता है। तो इन चारों ऑप्शन में से हमें यह बताना था कि व्यक्ति को वर्णित करने के प्रयुक्त किए जा सकते हैं इनमें से कौन सा श्रवण। तो समानुभूति श्रवण जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के अकॉर्डिंग। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सत्रह। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, इसके बारे में पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद जो है इसका सही आंसर देने का प्रयास करते हैं। पहला स्टेटमेंट दिया गया है कि समस्याओं के लिए सुनने का प्रयास, यहाँ पर दिया गया पहला स्टेटमेंट, यहाँ टाइप में मिस्टेक है, यहाँ पे समस्याओं होगा, ठीक है, समस्याओं के लिए सुनने का प्रयास। दूसरा दिया गया है गैर मौखिक संकेतों पर ज़्यादा ध्यान न देना। तीसरा दिया गया है विषय बदलने के लिए हस्तक्षेप करना। तो ये तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं और पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से लिंग को इन कथनों से संबंधित करने की संभावना अधिक है, यानी कौन से लिंग, यानी स्त्री या पुरुष लिंग के साथ इन सभी स्टेटमेंट को हमें कनेक्ट करना है। तो चार ऑप्शन नीचे दिए गए हैं जैसा आप देख सकते हैं और आपको सही आंसर देना है। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पुरुष। यहाँ पर यही पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से लिंग को इन कथनों से संबंधित करने की संभावना अधिक है। तो ये देखिए, पहले स्टेटमेंट एक बार और देख लीजिए ताकि क्वेश्चन आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। पहला दिया गया है समस्याओं के लिए सुनने का प्रयास, दूसरा दिया गया है गैर मौखिक संकेतों पर ज़्यादा ध्यान न देना, और तीसरा दिया गया है विषय बदलने के लिए हस्तक्षेप करना। तो ये पूरी तरह से आपके पुरुष लिंग के तरफ जो है पूरी तरह से क्या है, इंडिकेटेड या संबंधित है। तो इस प्रकार से जो है ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा पुरुष। यहाँ पे प्रश्न में यही पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन से लिंग को इन कथनों से संबंधित करने की संभावना सबसे ज़्यादा है, तो पुरुष के साथ, ठीक है, ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर अठारह, इसको देखते हैं। इसमें दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द गहन सोच को दर्शाते हैं। गहन सोच के बारे में आ, कुछ शब्द दिए गए हैं, उसके बारे में हमें बताना है। पहला दिया गया है ध्यान मुख्य बिंदु के बजाय पूर्ण रूप से विवरण पर केंद्रित करना।
दूसरा दिया गया ऑप्शन संचार के संदर्भ की अपेक्षा करना। सी ऑप्शन है जब संदेश प्रस्तुत किया जा रहा है तब मूल्यांकन करना। डी ऑप्शन दिया गया यह केवल सुनने के साथ जुड़ा हुआ है। तो हमें इसमें सही आंसर बताना है। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर सी, जब संदेश प्रस्तुत किया जा रहा है तब मूल्यांकन करना। प्रश्न में ये पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द गहन सोच को दर्शाते हैं। गहन सोच के बारे में इनमें से कौन से शब्द जो है इसको अच्छे तरीके से दर्शाते हैं। तो जब संदेश प्रस्तुत किया जा रहा है तब मूल्यांकन करना, तो ये जो क्या करता है गहन सोच को दर्शाता है। तो ये हमारा क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर अठारह का option number C right answer है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर उन्नीस, इसको देखते हैं। स्पष्ट जानकारी के उद्देश्य से प्रश्न पूछना, संदेशों को कथित कथन करना और भ्रमित करने वाली विषय वस्तु की पहचान करना इत्यादि मूल रूप से किसको इंगित करता है, इन चारों ऑप्शन में से हमें बताना है। पहला दिया गया श्रवण बाधाओं को, बी ऑप्शन है मनोरंजन के लिए सुनना, और फिर उसके बाद सी ऑप्शन दिया गया संदेशों को समझने के लिए तकनीक की सहायता लेना, और डी ऑप्शन दिया गया है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पे टाइप में मिस्टेक है, ये सी होगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर है, संदेशों को समझने के लिए तकनीक की सहायता लेना। प्रश्न में देख लीजिए एक बार और कि क्या पूछा गया था। स्पष्ट जानकारी के उद्देश्य से प्रश्न पूछना, संदेशों को कथित कथन करना और भ्रमित करने वाली विषय वस्तु की पहचान करना इत्यादि मूल रूप से किसको इंगित करती है, संदेशों को समझने के लिए तकनीक की सहायता लेने की तरफ जो है पूरी तरह से इंडिकेटेड करती है। हम तकनीक की सहायता किस लिए लेते हैं कि गलतियाँ बहुत कम से कम हो। तो यहाँ पर जो है हमारा प्रश्न नंबर 19 का जो है option number C right answer हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न जो है इस वीडियो का लास्ट प्रश्न होगा। आइए देखते हैं उसको। तो हम प्रश्न नंबर 20 को देख लेते हैं। इसमें दिया गया कि निम्नलिखित में से किसको व्याख्यान सुनने के लिए सुझाव माना जा सकता है, इन चारों ऑप्शन में से बताना है। पहला ऑप्शन दिया गया शब्द, शब्दों के वितरण गति, सारांश करने से बचने का प्रयास और सूचना की समीक्षा करना। बी ऑप्शन दिया गया है रचनात्मक सोच पर कम ध्यान देना, विवरण पर ध्यान न देना एवं व्याख्यान संकेतों की अनदेखी करना। सी ऑप्शन दिया गया है नोट्स न बनाना ताकि व्याख्यान एवं संदेश वितरण पर ज़्यादा ध्यान दिया जा सके। और डी ऑप्शन दिया गया है रुचिपूर्वक अंश पर ध्यान देना, भटकाव से बचना एवं मुख्य विचारों को ग्रहण करना। तो इसमें सही आंसर हमें बताना है। इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर डी, रुचिपूर्वक अंश पर ध्यान देना, भटकाव से बचना एवं मुख्य विचारों को ग्रहण करना। प्रश्न में देखिए ये पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसको व्याख्यान सुनने के लिए सुझाव माना जा सकता है? यानी कि जब हम व्याख्यान सुनते हैं तो इन चारों सुझावों में से किस सुझाव को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं या उसको मान सकते हैं? तो ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। जब हम व्याख्यान सुनते हैं तो रुचिपूर्वक अंश पर ध्यान देना, यानी कि जो हमारे रुचि के अकॉर्डिंग जो भी शब्द हैं या जो भी तथ्य बताए जा रहे हैं उन पर ध्यान देना चाहिए। भटकाव से बचना, यानी कि और भी जो डिस्ट्रैक्शन है व्याख्यान सुनते वक्त उससे बचना चाहिए। फिर उसके बाद मुख्य विचारों को ग्रहण करना चाहिए, यानी कि तथ्य के जो मुख्य विचार बताए जा रहे हैं व्याख्यान के द्वारा तो उसको क्या करना चाहिए, ग्रहण करना चाहिए। तो जब एक, एक और सजेशन मैं देना चाहूँगा कि इस प्रकार के भी प्रश्न जो है आपसे एग्जाम में बहुत सारे पूछे जाते हैं जिसमें लंबा टेक्स्ट दिया रहता है, तो इसमें कन्फ्यूजन होने का भी बहुत ज़्यादा समस्या होता है, यानी कंफ्यूज आप हो जाते हैं कि ज़्यादा टेक्स्ट दिया है और क्वेश्चन को अच्छे से समझ नहीं पाते हैं और आंसर जो है गलत कर देते हैं। तो बहुत ही इत्मीनान से ऐसे प्रश्नों को पढ़ना चाहिए, फिर उसका आंसर देने का प्रयास करना चाहिए। तो ये क्वेश्चन जो है हमारा लास्ट क्वेश्चन था। उम्मीद करता हूँ कि जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको बताए या प्रश्न बताए, जो 20 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो सभी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। कोई भी क्वेश्चन में अगर कोई दिक्कत है, कोई क्वेरी है, समस्या है तो कमेंट बॉक्स में आप निसंकोच पूछ सकते हैं। और एक बात और कहना चाहूँगा, अगर जिस भी टॉपिक से आपको वीडियो पहले चाहिए, आपको लगता है कि नहीं सर ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, इसको पहले करा दीजिए, मुझे लगेगा कि सबके लिए रेलिवेंट है, महत्वपूर्ण है, तो वो वीडियो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो आप कमेंट बॉक्स में भी किस प्रकार के वीडियो चाहिए उसके बारे में भी सजेशन दे सकते हैं और जो आपकी नीड है, जो चीज़ चाहिए उसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो शिक्षण अभिवृत्ति से आपको एक से दो और वीडियो मिलेगा, दो से दो से तीन, यानी कि अभी मैं आपको बीस से चालीस पचास क्वेश्चन और कराऊंगा, जिसके बाद आपके 200 से एबव क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इतने क्वेश्चन में से जो है आपका पांच क्वेश्चन आसानी के साथ बन जाएगा। इसी प्रकार से हम आगे शोध अभिवृत्ति से भी जो है 200 से ऊपर क्वेश्चन को कवर करने का प्रयास करेंगे। प्रत्येक यूनिट से जो है 200 क्वेश्चन कवर करने का हम प्रयास करेंगे और बहुत आसानी के साथ जो है आप मैक्सिमम मार्क्स जो है प्राप्त कर सकते हैं UGC NET First Paper में। उसके साथ साथ जो है प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चन जो है आपको कराया जाएगा, वो भी प्रत्येक यूनिट को अलग-अलग करके। जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, सपोज करिए शिक्षण अभिवृत्ति से, तो जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को एक जगह संकलित करके जो है आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इस तरह से आपको बहुत ही ईजी होगा और सारे क्वेश्चन एक जगह आपको मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूं कि वीडियो का सेशन आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें। आपके एक लाइक से जो है हमें बहुत सारा अप्रिसिएशन मिलता है। हमें लगता है आप हमारे वीडियो को कंटिन्यूअस देखते हैं और हमें आपके लिए कंटिन्यूअस वर्क करना चाहिए। इससे लाइक से पता चलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रहा है। नहीं पसंद आ रहा है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, इससे पता चलेगा कि क्या कमियां हैं, उसमें और क्या सुधार किया जा सकता है। तो दोनों में से आप कुछ भी चूज कर सकते हैं, आपको जैसा भी लगे उस बारे में फीडबैक ज़रूर दें।
उसके साथ साथ शेयर करें इस वीडियो को मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके। जैसे कि मैं हर वीडियो में लास्ट में बार बार बोलता हूँ कि सब कुछ जो भी मैं प्रोवाइड करता हूँ, ये कंटेंट या वीडियो, ये सभी फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई चार्ज नहीं रहता है। तो आप तो इसका लाभ ले रहे हो, इसके साथ साथ जो है ऐसा करो कि दूसरे भी इसका लाभ लें, यानी आपको तो फ़ायदा मिल रहा है, लेकिन आप इसको शेयर करोगे तो दूसरों को भी इसका लाभ मिल सकता है, जिनके पास पैसे नहीं है, जो प्रैक्टिस सेट परचेज नहीं कर सकते हैं, तो आसानी के साथ जो है इन प्रैक्टिस सेट को दे के अपने जो है प्रिपरेशन को चेक कर सकते हैं कि किस प्रकार की तैयारी उनकी चल रही है। तो शेयर करें मैक्सिमम दोस्तों के साथ। एक बात और कहना चाहूँगा, अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार से आप उसको जरूर प्रेस कर लें। अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं, अगर बेल आइकन को प्रेस नहीं करते हैं तो आप पे किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, इसलिए आप बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे जब कभी भी इस चैनल पे कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड की जाएगी उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको बहुत ही आसानी के साथ प्राप्त हो जाएगी और आप वीडियो को मिस नहीं कर पाओगे। और इस चैनल पर लगभग सभी एग्जाम की प्रिपरेशन कराई जाती है, उसके बारे में भी जल्द सूचना आपको मिलेगी और भी जो है टीम के मेंबर जुड़ेंगे इसमें इस चैनल पे, ताकि वो और भी जो सेक्टर है एग्जाम के उस पर जो है काम कर सकें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।